हाय बडीज, चलिए देखते हैं कि आप ट्रेन टिकट्स को कैसे बुक कर सकते हो makemytrip app का यूज करके। makemytrip app के दो ऐसे खास फीचर्स है जो मैं आपको आज शेयर करूंगा, जिससे आपकी ticket booking का एक्सपीरियंस और भी बेहतर हो जाता है। इन दोनों ही फीचर्स के बारे में आपका क्या कहना है ये आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। वीडियो को एंड तक देखेगा ताकि आप ये दोनों फीचर्स को क्लियरली समझ जाओ एंड आपका इससे ज्यादा से ज्यादा फायदा हो। ticket booking के डायरेक्ट लिंक मैंने पिन कमेंट में दे दी है। Let's get started with this video. करते हैं ट्रेन टिकट्स को बुक एंड चलते हैं makemytrip app के अंदर। आप यहाँ पे लॉग इन कर लेंगे एंड आप अगर इंग्लिश लैंग्वेज के अलावा और कोई लैंग्वेज यूज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे कर दे टैप। एज ऑफ now आपको इंग्लिश एंड हिंदी का ऑप्शन मिलता है। ट्रेन टिकट्स बुक करने के लिए आपको ट्रेन्स एंड बस इस वाले ऑप्शन पे करना है टैप। फर्स्ट ऑप्शन आता है बुक ट्रेन टिकट्स, सेकंड आता है बुक बस टिकट्स। आप बुक ट्रेन टिकट्स पे करेंगे टैप। ट्रेन सर्च का पेज आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों makemytrip app में आपको दो बेस्ट फीचर्स मिल जाते हैं। One of them is free cancellation, जिसमें कि आपको पूरा पैसा रिफंड मिल जाता है अगर आपको टिकट्स को कैंसिल करना पड़े तो। And second is trip guarantee feature, जिसमें आपकी वेटलिस्टेड टिकट को अपग्रेड कर दिया जाता है एंड आप फिर फ्लाइट्स में भी ट्रैवल कर सकते हो क्योंकि आपको टिकट का मिल जाता है थ्री एक्स रिफंड। अब ट्रेन सर्च करते हैं तो आपको from and to stations input कर देने हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे मुंबई से अहमदाबाद जाना है तो मुझे बोरीवली स्टेशन से अगर ट्रेन पकड़नी है तो मैं बोरीवली से अहमदाबाद इनपुट करता हूँ। स्टेशन का नाम सर्च करना काफी सिंपल है, आपको बस यहाँ पे लेटर्स टाइप करना है एंड आपके सामने स्टेशंस के नाम आते जाएंगे। तो अब मुझे मुंबई बोरीवली रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़नी है तो मैं इस पर टैप कर दूंगा एंड टू मुझे अहमदाबाद जंक्शन जाना है तो इस पे कर दूंगा टैप। अब from and to fill up हो चुका है, अब आपको डेट सिलेक्ट करनी है एंड आप यहाँ पे करेंगे टैप। कैलेंडर आपके सामने आ जाएगा एंड आप देख पाओगे कि यहाँ पे कुछ डेट्स जो है वो बोल्ड है एंड कुछ डेट्स है वो अभी भी बोल्ड नहीं है। तो इसका सिंपल मीनिंग ये है कि दोस्तों जहां तक डेट्स बोल्ड हुई है ना वहीं तक कि आप टिकट्स बुक कर सकते हो एंड ये यूजुअली होता है आने वाले चार महीने वाली डेट्स, ठीक है। अगर इसमें सपोज करें कि आपको फोर्टीन ऑफ फेब 2023 की ticket booking करनी है तो आपको थोड़े दिन और वेट करना है। मुझे बुक कर दी है टिकट फिफ्थ ऑफ फेब की तो मैंने इसे कर दिया सिलेक्ट। बड़ी सी एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं वो ये कि makemytrip app IRCTC authorised partner है। आप अगर किसी भी क्लास को फिल्टर आउट करना चाहते हो पहले से तो आप उसे सिलेक्ट कर ले या फिर आप ऑल पे ही रख के इसे सर्च कर ले। ट्रेन्स के रिजल्ट्स आपके सामने आ गए हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा ज्यादा टाइम स्पेंड करेंगे, आपको मैं हर एक चीज समझा देता हूँ। दोस्तों आपने यहाँ पे जो देखा कि मुंबई टू अहमदाबाद लिखा है ना, यहाँ पे आपको एक एडिट का बटन मिलता है। तो इस पे अगर आप ऐसे टैप करेंगे तो आप यहाँ से अगेन अपनी सर्च को कर सकते हो मॉडिफाई। आप चाहो तो डेट चेंज कर ले या from and to station change कर ले एंड then आप मॉडिफाई सर्च पे कर दे टैप, तो आपको रिजल्ट्स रिफ्रेश होके मिल जाएंगे। आपको ट्रेन्स के रिजल्ट के साथ ही बसेस के भी रिजल्ट्स दिखते हैं। सो ये आपको एक कन्वीनियंटली बता दिया जाता है ऐप पे।
ताकि अगर आपको ट्रेन्स में कहीं पे अगर सीट्स ना मिल रही हो तो आप बसेस का ऑप्शन सिलेक्ट कर लें। नीचे आपको डेट्स बताई जा रही है। मैंने अभी फिफ्थ ऑफ फेब 2023 सिलेक्ट करा है, इसी के आगे की डेट्स भी बताई जाती है। नीचे आपको ढेर सारे ऑप्शन है, तो अगर आपको सिर्फ एसी ट्रेन चाहिए तो आप इस पर टैप कर दे, सिर्फ अवेलेबल वाली सीट्स देखनी है तो इस पर कर दे। डिपार्चर आफ्टर सिक्स पी एम मतलब कि शाम की ट्रेन, तो यहाँ पे अगर कोई ऐसी चाहिए कि जिसकी अराइवल बिफोर ट्वेल्व पी एम हो तो यहाँ पे आप टैप कर दें। ये येलो वाला बटन आपको सॉर्ट एंड फिल्टर का मिलता है, इस पे आप टैप करें तो अब आप सॉर्ट कर सकते हो, या आप चाहो तो आप क्विकली फिल्टर भी कर सकते हो एंड आप टैप करके यहाँ पे अप्लाई कर देंगे तो फिल्टर्स अप्लाई होके रिजल्ट्स रिफ्रेश हो जाएंगे। मुझे करना है रिजल्ट्स को सॉर्ट, तो मैं डिपार्चर में अर्ली डिपार्चर्स फर्स्ट सिलेक्ट करता हूँ एंड अप्लाई कर देता हूँ। मुझे ट्रैवल करना है सौराष्ट्र एक्सप्रेस इस ट्रेन से, तो आपको भी जिस ट्रेन से ट्रैवल करना है वहां पे आ जाए। एंड अब मैं ये कार्ड आपको समझा देता हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा है सौराष्ट्र एक्सप्रेस ट्रेन का नाम वन नाइन जीरो वन फाइव, ये ट्रेन का नंबर है। नाइन फिफ्टी वन ए एम को ये बोरीवली स्टेशन से मैं इस ट्रेन को कैच करूंगा एंड ये फिफ्थ ऑफ फेब की बात है, ठीक है। तो इस डेट की यहाँ पे ये डेट मेंशन है। नाउ इसको लगेंगे टेन और नाइनटीन मिनट्स अहमदाबाद पहुंचने के लिए। ये रात को मुझे आठ बज के दस मिनट पे सेम डे पे पहुंचा देगी। इस ट्रेन में आपको sleeper three A and two A जितने सारे क्लासेस अवेलेबल है ये बताए जाते हैं। makemytrip app में आपको बुक नाउ पे लेटर की सर्विस भी अवेलेबल है, जिसके लिए आपको मोबाइल नंबर इनपुट करके चेक एलिजिबिलिटी पे करना है टैप। एंड ये जो सर्विस है ये आपको ट्रिप मनी की तरफ से दी जाती है। करते हैं सौराष्ट्र एक्सप्रेस के टिकट्स को बुक। मुझे स्लीपर क्लास में ट्रैवल करना है तो ऐसे कर दूंगा टैप। अब आपको ट्रैवलर की डिटेल्स को करना है इनपुट। ट्रेन का नाम, नंबर, सारी चीजें चेक कर ले। बोर्डिंग स्टेशन चेंज करना हो तो आप इस पर टैप करके चेंज कर सकते हो। आपके आईआरसीटीसी अकाउंट का यहाँ पे आपको यूजर नेम इनपुट करना है। अगर आपका आईआरसीटीसी में अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे टैप करके बना लें। अगर आईआरसीटीसी में अकाउंट है बट यूजर नेम याद नहीं है तो इस पे टैप करें। मैंने अपना यूजर नेम इनपुट कर दिया एंड नीचे चलते हैं। ट्रैवलर डिटेल्स आपको ऐड करनी है, यहाँ पे कर दे टैप। अपना पूरा नाम इनपुट करें एंड दोस्तों ये जो नाम है ये होना चाहिए as per government ID proof. So suppose करें कि आपके पैन कार्ड पे ऐसे नाम आता है तो आप ऐसे ही इनपुट करें एंड आप पैन कार्ड को साथ में कैरी भी करें for verification purpose. Age, gender and berth preference में आपको जिस बर्थ की प्रेफरेंस है उसे आप सिलेक्ट कर ले। बाय डिफॉल्ट ये नो बर्थ प्रेफरेंस पे होता है। नेशनैलिटी मेंशन करें एंड then save पे कर दे टैप। एडिशनल प्रेफरेंसेस पे टैप करें तो ये आपको बताया जा रहा है कि choose one option for assured lower berth और सेम कोच। तो क्या है आपको बताता हूँ। तो सपोज करें कि आप जो टिकट्स बुक कर रहे हो आपको ये चाहिए कि आपको लोअर बर्थ मिले तब भी टिकट बुक हो, नहीं तो टिकट बुक ना हो, तो फिर आप इस ऑप्शन को कर ले सिलेक्ट। अदर ऑप्शंस भी आते हैं जैसे कि book only if confirm berths are allotted. तो अगर ट्रेन में वैसे भी टिकट्स अवेलेबल हो तो आपको कंफर्म बर्थ तो मिल ही जाती है, but still for safety purpose आप चाहो तो इसे टैप कर दें। Next is consider for auto upgradation and इसे आप हमेशा टैप करें because if you are lucky enough तो ट्रेन का चार्ट बनते ही आपकी जो टिकट स्लीपर क्लास की है वो एसी में भी अपग्रेड हो सकती है एंड फॉर दैट आपको कोई एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने क्योंकि आपने ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट किया है। Next is IRCTC travel insurance. तो यहाँ पे आपको पूछा जाता है कि would you like to take travel insurance, और ये सिर्फ आपको 35 पैसा पर पर्सन पड़ता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे ये हमेशा बाय डिफॉल्ट नो पे होता है, मैं हमेशा इसे येस ही करता हूँ। एंड इसका कारण ये है कि अगर पैसेंजर ने इंश्योरेंस लिया है एंड इन केस अगर पैसेंजर की डेथ हो जाती है ड्यूरिंग द जर्नी तो 10 लाख रुपए मिलते हैं घर वालों को। अगर परमानेंट टोटल डिसेबिलिटी हो जाए तो भी 10 लाख, परमानेंट पार्शियल डिसेबिलिटी पे 7.5 lakh, hospitalisation expenses for injury 2 lakh रुपए and transportation of mortal remains के लिए दस हजार रुपए मिलते हैं। ये फायदे टर्म्स एंड कंडीशंस पे टैप करते ही आपको नजर आ जाएंगे। Next is get free cancellation. तो अब यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं इस इंपॉर्टेंट फीचर की। नाउ सपोज करें कि आपकी ट्रिप है थोड़ी सी डाइसी, मतलब आपको शायद पता नहीं है कि आप जो टिकट्स बुक कर रहे हो तो उसमें शायद आपका आना जाना पॉसिबली ऑफिस की वजह से या किसी और कारण की वजह से कैंसिल हो सकता हो, तो आप हमेशा इस ऑप्शन को सिलेक्ट करें। अब इसका फायदा क्या होता है ये आपको बताता हूँ। सपोज करें कि आपने यहाँ पे अभी इसे येस पे टैप कर दिया, ठीक है, तो अभी आप क्या करोगे, ये जो दो सौ अस्सी रुपए की जो आपकी टिकट थी ये आप पे करोगे, प्लस आप फोर्टी एट रुपीज ऊपर से पे करोगे क्योंकि ये आप फ्री कैंसिलेशन वाला फीचर यूज करना चाहते हो, ठीक है। अगर आप ये कहोगे कि नहीं मुझे ऐसा कुछ नहीं करना तो आप नो पे कर दोगे और आप 280 प्लस जो अदर जो चार्जेस जो आपको आईआरसीटीसी की तरफ से लगते हैं वही आप पे करोगे, ठीक है। और यहाँ पे आप उन सारी चीजों के साथ आप फोर्टी रुपीज और एक्स्ट्रा पे करोगे। अगर आपने इस ऑप्शन को कर दिया टैप एंड अगर कल को आपको टिकट कैंसिल करनी पड़ी तो आपको पूरा पैसा टिकट का रिफंड आ जाएगा, which is this two hundred and eighty rupees per person. I would suggest at any given point of time आप इस फीचर के साथ ही आगे बढ़े। कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप प्रॉपर्ली चेक कर ले कि आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर करेक्ट है। ऑफर्स एंड डिस्काउंट्स में अगर कोई कोड अवेलेबल हो तो आप उसे सिलेक्ट कर ले, थोड़े और पैसे बच जाएंगे। एंड फाइनली कंटिन्यू पे कर दे टैप। बुकिंग को करे रिव्यू। आप प्राइस ब्रेकअप देख सकते हो कि टिकट का जो बेस चार्ज है that is two eighty rupees, free cancellation मैंने ऑप्ट इन किया तो ये हो गया फोर्टी एट रुपीज का, agent service charge and GST बीस रुपए का, and everything is mentioned here. Coupon discount बीस रुपए का मिल चुका है, तो अब मैं टोटल जो प्राइस पे करूंगा that will be three hundred forty six point zero five. आपको बस इस पे पे एंड बुक पे करना है टैप। सिलेक्ट पेमेंट मोड में UPI, credit debit, ATM card, pay later में आपके पास trip money, lazy pay, simple, Zest money, ICICI, HDFC, so many options are available, net banking, gift cards, wallets and more, and Google Pay, ये सब अवेलेबल है। आपको गूगल पे से पे करना हो तो डायरेक्टली कर दे यहाँ पे टैप, गूगल पे ऐप के अंदर आ जाओगे, पेमेंट का पॉपअप आपके सामने आ जाएगा, पेइंग makemytrip लिख के आ रहा है, अमाउंट आ जाएगी, आपको पे वाले इस बटन पे करना है टैप, पिन इनपुट करें एंड यहाँ कर दे टैप। पेमेंट कंप्लीट होते ही अब आप आईआरसीटीसी के पेज पे आ चुके हो, जहां आपने पहले जो यूजर आईडी इनपुट करा था ना, अब आपको उसका पासवर्ड एंड यहाँ पे जो कैप्चा कोड बताया जा रहा है ये इनपुट करना है। तो दोस्तों अब तक आपकी टिकट बुक नहीं हुई है, ठीक है, अब तक सिर्फ आपकी पेमेंट डेबिट हुई है। ये स्टेप कंप्लीट करने के बाद आपकी बुकिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो अब आप कर दे कंप्लीट बुकिंग पे टैप। कॉन्ग्रेचुलेशंस बडीज, आपकी train ticket बुक हो चुकी है। आप train summary, travellers and price breakup सारी इन्फो देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगी एंड इस वीडियो से आपका कुछ फायदा हुआ हो तो प्लीज आप इसे लाइक करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें एंड बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा दें। जय हिंद, वंदे मातरम।